ऑर्थोपेडिक्स से जुड़े विभिन्न वीडियोज़ की श्रृंखला में एक बार फिर हम बहुत स्वागत करते हैं आप लोगों का। आज हमारे साथ अमन जी हैं, जिनका जो बार बार रिकरेंट shoulder dislocation की प्रॉब्लम थी, इनकी सर्जरी भी हमारे यहाँ हुई है, तो ये काफ़ी खुश हैं। काफ़ी सारे लोग हमें समय समय पे पूछते रहते हैं कि सर बार बार कंधा उतरना क्या प्रॉब्लम होती है, क्यों ऐसा कंधा उतर जाता है। तो दोस्तों बेसिकली होता यही है कि जो ग्लिनोइड बोन होती है, अपने जो कंधे की जो बॉल और कटोरी वाला जो जॉइंट सिस्टम है वो काम करता है। जो कंधे का जो जोड़ होता है वो कटोरी में घूमता है। जब कटोरी की दीवार आगे से टूट जाती है तो उसकी वजह से आपकी जो बॉल है वो बार बार बाहर निकलने लग जाती है। कटोरी की बॉल जब आप इसके एमआरआई कराने जाते हैं तो आपके एमआरआई में दो शब्द आप ध्यान से देखिएगा लिखे हुए रहते हैं। एक होता है Bankart लीजन और एक होता है हिलसैक लीजन। तो मैं आपको संक्षिप्त में बताता हूँ कि Bankart और हिलसैक क्या होते हैं। जब कटोरी सामने से टूटती है तो जहाँ से वो कटोरी ब्रेक हो जाती है उस जगह को, जितनी जगह वो टूटा हुआ है उसको Bankart कहते हैं। अब हम पूरी जो ग्लिनोइड है उसको एक कटोरी की तरह, उसको एक घड़ी की तरह समझते हैं। तो आप देखेंगे कि Bankart पे टाइम लिखा रहता है कि थ्री ओ क्लॉक या सिक्स ओ क्लॉक। इसका मतलब ये कि घड़ी की सुई जहाँ तीन और छः बजाती है उसके बाद बीच का मांस फटा हुआ है, तो आप समझ सकते हैं कि वो three to six o'clock lesion है। या वन टू फाइव है तो जहाँ पे वन से सुई लेके पाँच तक जो सुई बजाती है उसके हिसाब से वो लीजन है। इस प्रकार से हम Bankart के लीजन को क्लासीफाई कर सकते हैं। दूसरी बात जो एमआरआई में मेंशन होती है वो होती है हिलसैक लीजन। तो हिलसैक क्या होता है दोस्तों, जब कटोरी बाहर निकलती है तो बॉल को भी थोड़ा बहुत डैमेज होता है। इसीलिए मैं लोगों को सलाह देता हूँ कि shoulder डिसलोकेशंस में ज़्यादा लेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे आप लेट करते जाते हैं बॉल डैमेज होती है तो हिलसैक लीजन का साइज़ बढ़ता जाता है। तो जो बॉल को डैमेज होता है उसे हिलसैक कहते हैं और जो कटोरी को डैमेज होता है उसे Bankart कहते हैं। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बात लिखी रहती है bone loss. अगर आपका bone loss 10 या 15 परसेंट से ज़्यादा है तो ऐसे में arthroscopic सर्जरी आपके लिए सही नहीं रहती और Latarjet सर्जरी करवाना ही बेटर रहता है। काफ़ी सारे लोगों को लोगों में, को मैंने देखा है कि वो बहुत डेस्परेट हो जाते हैं कि सर हमें दूरबीन से ही कराना है, दूरबीन से ही कराना है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आर्थ्रोस्कोपिक जो Bankart है वो बहुत सक्सेसफुल प्रोसीजर है, लेकिन उसकी फेलियर रेट भी काफ़ी ज़्यादा है, करीब 25 परसेंट उसकी फेलियर रेट रहती है। तो मेरी पसंद हमेशा Latarjet रहती है। अगर आप बहुत ही ज़्यादा ऐसे हैं कि बैंक में काम करते हैं, ऑफिस में काम करते हैं, कोई ज़्यादा भागा दौड़ी का काम नहीं है और एक या दो dislocation ही हुए हैं और आपको आगे जाके भी कोई जिम या हैवी वर्कआउट करने का कोई पैशन नहीं है, तो ज़रूर आप आर्थ्रोस्कोपिक प्रोसीजर को चूज़ कर सकते हैं। वो हमारे यहाँ उसकी फैसिलिटीज़ अवेलेबल है। लेकिन मेरी पर्सनल प्रेफरेंस Latarjet रहती है क्योंकि इसमें कंधा काफ़ी मजबूत हो जाता है। आप पहले की तरह गेम भी खेल सकते हैं, रनिंग भी कर सकते हैं और स्पोर्ट्स भी खेल सकते हैं। जो Latarjet procedure होता है दोस्तों वो बहुत ही कम सेटअप पे, बहुत ही कम जगह पे India में उसकी सुविधा उपलब्ध है। काफ़ी सारे लोग ऐसी जगह ये सर्जरी करा लेते हैं जहाँ पे प्रॉपर फैसिलिटीज़ नहीं होती, जिससे उन्हें अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिल पाते। तो इसके लिए प्रॉपर रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है। और एमआरआई भी अगर थ्री टेस्ला की कराएं तो ही आपको Bankart, हिलसैक और bone loss की इन्फॉर्मेशन मिल पाती है। कई लोग ऐसी छोटी छोटी जगह एमआरआई करा लेते हैं जहाँ पर कि एमआरआई की रिपोर्ट नॉर्मल आ जाती है, फिर वो ये सोच के खुश हो जाते हैं कि हमारे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है और फिर बार बार डिसलोकेशन होता रहता है। पाँच छः साल, सात साल, आठ साल वो लोग टाइम ख़राब करा लेते हैं। तो मैं अब अमन जी से जानना चाहूँगा कि अमन जी आपके कितनी बार डिसलोकेशन हुआ था?
सर मेरा वैसे तो काफ़ी बार हो चुका था बट एक दिन फिर अचानक मैंने क्या मेजर इंजरी बाथरूम में गिरने के बाद और उसके बाद मेरी मेजर इंजरी हुई थी।
हम्म। मेजर इंजरी आपके हुई थी। हम्म।
उसके बाद काफ़ी बार हो गया था और फिर मैंने
हम्म। तो आप खुद ही बिठा लेते थे, क्या करते थे उसके लिए?
हाँ अक्सर मैं खुद ही बिठा लेता था और हाथ वगैरह सेट करके देन उसके बाद फिर एक दिन अचानक क्या है कि मैं देख रहा था कि क्या सीन है, क्या चक्कर है, क्या होता है इससे, क्या नहीं है।
अच्छा।
फिर मैंने अचानक मैंने यूट्यूब पे सर्च किया कि डिसलोकेशन क्या चीज़ होती है।
हम्म।
देन आपका Dr Naveen Sharma का पेज दिखा मुझे तो उस पर मैंने वीडियोस देखी, उसके बाद मैं आपके पास आया।
तो शायद पहले आपको शुरू में ये पता ही नहीं था कि ये कोई बीमारी होती है।
जी जी।
काफ़ी सारे लोग मेरे पास आते हैं दोस्तों, वो पहलवान के चक्कर में पड़ जाते हैं, मालिश कराते रहते हैं, उन्हें खुद ही समझ में नहीं आता है कि ये बीमारी क्या है। और फिर क्या होता है कि जब उनका कंधा डिसलोकेट होता है तो एक दो दिन तो काफ़ी रिसर्च करते हैं, लेकिन जैसे ही डिसलोकेशन सही हो जाता है उसके बाद फिर वो उस चीज़ को भुला देते हैं। छः महीने साल भर तक डिसलोकेशन नहीं होता तो वो खुश हो जाते हैं कि अब मेरी सही हो गई। डिसलोकेशन के बाद उनको डॉक्टर एक एक दो दो महीने का पट्टा बांध देते हैं कि आप हाथ मत हिलाना तो आप सही हो जाओगे। तो ये बहुत बड़ी गलतफहमी है, पट्टा बांधने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप एक महीने क्या एक साल भी अगर आप पट्टा रख लेंगे तो वो अपने आप सही होने वाली चीज़ नहीं है। और इसमें एक चीज़ बहुत महत्वपूर्ण मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जितनी आपकी एज कम रहती है, जैसे कि अगर आप 18, 19 या 20 साल के हैं, उस उम्र में डिसलोकेशन शुरू होता है तो उतना ही मामला ज़्यादा सीरियस होता है, उसके डिसलोकेशंस के चांसेस दोबारा होने के उतने ही हावी होते जाते हैं। तो जब भी डिसलोकेशन हो तो एक बार M R I three tesla की ज़रूर करा लेनी चाहिए, ताकि आपको पता चल जाए कि कितना परसेंट आपका Bankart लीजन है, कितना परसेंट आपका Hillsach लीजन है। तो अमन, आपका ऑपरेशन का एक्सपीरियंस कैसा रहा? काफ़ी सारे लोग घबराते हैं कि ऑपरेशन में बहुत दिक्कत होगी और प्रॉब्लम आएगी, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा था?
सर एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा था और किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं हुई, कोई इशू फेस नहीं हुआ है, ना ही कोई दर्द वर्द है, एकदम परफेक्ट फिट हूँ बिल्कुल।
आप एकदम परफेक्ट हो। तो हम अमनदीप जी को कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं कि इनका अच्छा ऑपरेशन हो गया है और इनको पूरी बधाई देते हैं कि ये पूरी तरह जैसे जैसे हम इनको समय समय पे physiotherapy प्रोटोकॉल्स फॉलो करवाएंगे, अभी डेढ़ महीने के लिए इनके हाथ में ये पट्टा रहेगा, उसके बाद ये पट्टा भी हट जाएगा, उसके बाद ये अपनी सारी एक्टिविटीज़ चालू कर सकते हैं और स्पोर्ट्स खेलना भी चालू कर पाएंगे पाँच से छः महीने बाद। तो दोस्तों, अगर आपके भी बार बार कंधा उतरने की प्रॉब्लम है तो आप विलम्ब ना करें, वरना आपका जो Hillsach लीजन है वो बढ़ता जाएगा और फिर उसके अंदर सर्जरी की सक्सेस रेट कम होती जाएगी। तो जैसे ही shoulder dislocation होता है, पाँच से सात दिन में ही एमआरआई करा के आप हमें नीचे लिखे हुए नंबरों पर भेज सकते हैं और हम आपको पूरी तरह से गाइड करेंगे। और एक बहुत बड़ा ऑपरेशन नहीं है, छोटा सा ही ऑपरेशन है, इसके लिए बहुत ज़्यादा चिंता की आवश्यकता नहीं है। अस्पताल में एक या दो दिन ही आपको रहना पड़ता है, तो आप आके करवा सकते हैं। बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, सस्ता सा ऑपरेशन होता है।
इस ऑपरेशन की कॉस्ट मैं तो कहता हूँ कि मोबाइल के जो हैंडसेट आजकल आते हैं साठ सत्तर हज़ार रुपये के, उससे भी कम में तो ऑपरेशन हो जाता है। तो आपके कंधे की जो एक अमूल्य निधि है उसको और ख़राब ना करें और जल्दी से जल्दी ही इसका ऑपरेशन करवा लें। धन्यवाद दोस्तों।